हम investment के लिए इतने उत्सुक होते हैं कि हम अक्सर भूल जाते हैं कि investment से पहले हमें saving करनी चलू रही है और इस वीडियो में मैं आपको तीन mutual fund scheme में बताऊँगा जो आपको saving में सायक होंगे ना कि investment में क्योंकि मुझे लगता है कि we as a mutual fund investor या as a mutual fund advisor हमें पहले saving journey start करनी चाहिए ना कि investment journey एक बहुत अच्छा quote है जो मैं आपके साथ share करना चाहूंगा the ability to save is way harder than the ability to invest now most of the time क्या होता है कि हमें लगता है कि investment करना मुश्किल है saving तो आसान है लेकिन आपको समझना है कि अगर आप saving ही नहीं कर सकते तो आप investment कैसे करेंगे और आपका कोई भी investment journey without saving journey के आपको desired results नहीं देगा Hello everyone I am Shobit I am a FinBiz Growth Expert and founder of FinBiz Growth Club We are an aspiring community of newest mutual fund distributors who are determined to change how India is going to invest तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि आपको savings क्यों करनी चाहिए या saving की आदत क्यों डालनी चाहिए saving या investment ये दोनों एक habit formation activity है अगर आपको आदत नहीं है तो आप लंबे समय तक investment या saving नहीं कर पाएंगे और without saving investment करना तो कभी भी advisable नहीं है क्यों चलिए इसको समझते हैं चलिए assume करते हैं कि भाई आपके पास कोई saving नहीं है saving का मतलब आपके ना bank account में पैसा है या ऐसी जगा पे आपने पैसा नहीं रखे हुए हैं जहां से आप emergency में पैसे निकाल के use कर सकें और आपने आपका investment journey सुरू कर दिया suppose आपने S.I.P. सुरू कर दी या आपने किसे mutual fund scheme में पैसे लगा दिये अभी आपको समझना है कि investments are by nature volatile इसका मतलब क्या है investments में return आएगा लेकिन आपके time पे नहीं आएगा उसको एक sufficient investment का time देना पड़ेगा वो 2 साल हो सकता है, 5 साल हो सकता है 10 साल हो सकता है अगर आप ज़्यादा return की ख्वाइस रखते हैं और आप equity mutual fund में invest कर रहे हैं लेकिन आपको समझना है कि आपके जो खर्चे हैं वो आपके time के वेट नहीं कर सकते उनको जब आना है तो आते ही हैं और यह जो खर्चों के मैं बात कर रहा हूँ यह बहुत सारे खर्चे हैं जो unplanned होते हैं किसी की marriage anniversary हो गई किसी का बड़े हो गया कोई बिमार हो गया कोई emergency travel हो गया इन सारी चीजों के लिए भी हमें पैसे के ज़रूरत है और अगर आप अपने घर में खर्चे observe करें तो बहुत सारे ऐसे खर्चे होते हैं जिनके लिए हमने प्लान नहीं किया होता है और इन सब खर्चों के लिए हमारे पास saving होनी चाहिए जो generally हम advise करते हैं वो anywhere between 3 to 6 months of your monthly income तो यह आपकी saving होनी चाहिए और अगर आपको saving की आदत नहीं है तो मैं आपको पता सकता हूँ कि आपकी investment की journey भी ज़्यादा समय तक नहीं चल सकती तो आपको saving करना बहुत ज़रूरी है आपको saving से ही अपनी investment journey भी start करनी होगी तो एक बार आपको clear हो गया है तो कौन-कौन सी scheme में आप कर सकते है और क्या-क्या चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है तो जो सबसे पहली चीज़ आपको समझनी है कि अगर आप saving के purpose से mutual fund में पैसा लगा रहे हैं तो आपको ऐसी scheme में चूज करनी है जहाँ पे exit load न हो यह बहुत छोटा हो 5-10 दिन का exit load क्या होता है यह वो charges होते हैं जो mutual fund company आपके investment में लगाती है अगर आप stipulated time या जो time तक minimum investment period है उससे पहले अगर आप पैसा निकाल रहे हैं आपको यह ध्यान रखना है कि अगर आप saving purpose से पैसा mutual fund में लगा रहे हैं तो ऐसी scheme में लगाएं जहांपे exit load कम हो दूसरा आपको ऐसी scheme में चूस करनी है जहांपे risk बहुत कम हो या negligible हो तो मैं आपको दो तीनी scheme में बताने वाला हूँ जहांपे आपका जो risk है इन scheme में वो काफी हद तक कम होता है और तीसरी चीज़ों आपको या रखनी है वो यह कि liquidity बहुत जादा हो liquidity जादा होने का मतलब क्या है आपको यह समझना है कि जबी भी आपको emergency में पैसे चाहिए हो तो यह scheme में से आपको तुरंट पैसे मिल जाएं तो यह तीनों चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगे और इस चीज़ों को इध्यान रखेंगे अगर आप mutual fund में पैसे लगाएंगे तो यह आपके savings के लिए भी alternative हो सकता है जो अगला question आपके दिमाग में आना चाहिए वो यह कि अगर मुझे saving करनी है तो मैं bank में क्यों ना करूँ मैं क्यों mutual fund को choose करूँ जहाँ पे risk का भी element होता है अगर आप यह सोच रहे हैं तो मैं आपको यह बता दूँ कि आपका saving bank से यह अच्छा alternative इस तरह से हो सकते है कि यह आपको यह तो better return दे सकते है यह आपको better tax arbitrage दे सकते है जो भी पैसा आप अपने savings account में रखते हैं आपको यह पता होना चाहिए कि 10,000 से उपर जो भी interest उस पे आता है उस पे आपको tax देना है अपने tax lab के through बनाब जो भी आपका tax lab है उसके हिसाब से आपको अपने interest पे tax देना है whereas mutual fund में जो अगर आप वो पैसा रखते हैं तो वहाँ पे आपका जो tax बनता है वो scheme के feature या asset class के उपर निर्भर करता है और कितने time के लिए आप वो पैसा उसमें रख रहे हैं उस पे निर्भर करता है जनरली हमने देखा है कि saving banks में पैसे रखने सच्छा अगर आप mutual fund में पैसे रखते हैं तो आपको better tax efficient return उस पे generate होके मिलता है तो जब सर्फ पहली scheme मैं आपके साथ discuss करना चाहता हूँ जहाँ पे आप saving purpose अपना पैसा रख सकते हैं वो है arbitrage fund चले मैं आपको थोड़ा detail में बताता हूँ arbitrage funds वो fund होते हैं जहाँ पे fund manager equity derivatives और debt को मिला के एक portfolio बनाता है जहाँ पे जो risk है equity का वो काफी हद तक negligible होता है क्यों क्योंकि यहाँ पे जो derivative का role है वो यह कि आपका जो equity का exposure है उसको वो काफी हद तक downside को product करता है in terms of hedging करके आपका जो return आता है arbitrage funds में वो debt funds या liquid funds या आपके bank fees deposit के बहुत आज पास आता है लेकिन benefit यह है कि arbitrage funds में आपको equity का taxation मिलता है तो जो आपका actual return आपके हाथ में आएगा वो आपको bank fees deposit से अच्छा हैगा एक example से अगर आपको समझाओं suppose आपके savings bank account में आपको 4% मिल रहा है और आप 30% tax lab में है तो 4% का 30% क्या होता है 1.2% आपका tax में चला जाता है तो effective return जो आपका बना वो बना 2.8% whereas अगर आप arbitrage fund में पैसा लगा रहे हैं और आपने suppose एक साल से उपर के लगाया तो suppose आपने tax दिया भी तो 5% return का 10.5% होता है तो net आपके हाथ में 64% आता है तो यह आपको समझना है कि यहाँ पे आपका जो tax arbitrage है वो बेटर होता है और risk उतना जादा नहीं होता है आपको एक effective yield जो है आपके हाथ में बेटर बन जाती है आपको एक और चीज का ध्यान रखना है क्योंकि arbitrage fund एक equity fund की तरह consider किया जाता है तो जब भी आपको पैसे के जरूरत होती है वो T plus 3 days में आती है T plus 3 मतलब अगर आज आपने पैसे के withdrawal के request दी तो तीसरे working day में आपके bank account में पैसा आएगा तो यह चीजों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो मुझे लगता है कि आप एक अच्छा investment arbitrage fund को यूज करने के लिए अगर आप historic return देखें तो last one year में most of the अच्छे arbitrage fund ने 4-4% का return दिया है अगर आप bank FDC compare करें तो यह अच्छा alternative आपके लिए वो सकता है प्लीज investment करने से पहले offer document को पढ़ लें और exit load के बार में पता कर लें बिफोर आप arbitrage fund में investment करने क्या सोचें जो दूसरा mutual fund scheme जो मैं चाहता हूँ आप consider करें अपने saving corpus को बनाने के लिए वो है liquid fund या overnight fund यह एक ऐसे funds होते हैं जहाँ पे risk एकड़म negligible के समान होता है लेकिन जो आपको return आता है वो आपको अपने saving background से थोड़ा better आता है या equivalent आता है यहाँ पे सबसे अच्छा feature क्या है यहाँ पे आपको instant redemption facility का option मिलता है इसका मतलब क्या कि आपको suppose राग के बादा बजे भी पैसे के जरूरत है तो वहाँ पे आप जो है पैसा immediate withdraw कर सकते हैं और वो आपके bank account में पैसा आ जाता है तो यह अच्छा feature है आपको liquid fund और overnight fund में मिलता है जिसको आप instant redemption facility बोलते हैं इसके कुछ restrictions हैं वो भी मैं आपको बता दूँ अगर आप liquid overnight fund में पैसे लगा रहे हैं और आप पैसे निकालना चाते हैं तो maximum in 24 hours में आप 50,000 रुपे निकाल सकते हैं और 90% of your investment value तो अगर आपने 40,000 रुपे investment किया हुआ है या 40,000 रुपे आपके investment की value है तो आप 36,000 रुपीज आप किसी एक working day में निकाल पाएंगे अगर आपने 1,000,000 का corpus है आपका liquid overnight fund में तो आप एक दिन में maximum 50,000 रुपे ही निकाल सकते हैं तो एक instant facility का option है जहाँ पे आपको liquidity भी maintain होती है और आपको return भी effectively अच्छा हो जाता है जो market scenario जहाँ पे interest rate on the rise है आपको liquid fund में अपने bank fixed deposit से better return आगे 3-6 महनों में मिल सकता है अगर आप last एक साल का return देखें है liquid funds का तो anywhere between 4-4% से 4.4% के बीच में है और ये आपको अपने savings bank account का एक better alternative दे सकता है तो ये जो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है दोस्तों मैं एक बार फिर से repeat कर दूँ आपको liquidity का ध्यान अखना है आपको tax arbitrage का ध्यान अखना है और आपको समझना है कि जो पैसे की availability है आपके जो mutual fund schemes में है वो savings bank की equivalent नहीं होती लेकिन उससे थोड़ा ही कम होती है अगर आप अपने savings में थोड़ा जादा return generate करना आप चाहते हैं तो थोड़ा effort तो आपको लेना पड़ेगा now most of the time हम सोचते हैं कि अगर मेरे savings bank account में 4% आ रहा है liquid fund में say 4.40 आ रहा है तो मुझे 40 पैसी के लिए क्यों मेहनत करनी है आपको समझना है money saved is money art आप सिर 40 पैसी की saving या 0.4% additional return ना देखें आप उसको ऐसे देखीं ये 10% जादा है आपके savings bank account से ये छोटी छोटी चीज़े आपके wealth creation में अच्छा रास्ता create करती हैं आपको एक अच्छा financial future देने में तो I hope आप इस बारे में ध्यान देंगे आप अपने saving को बहुत अच्छा jack up करेंगे before आप अपना investment journey start करने के लिए या as a mutual fund distributor मैं चाहता हूँ कि आप इन चीज़ों का ध्यान रखें अपने customers को एक अच्छा financial future का रोग में दें अगर आपको इस information पसंद आई हो अगर यह आपके लिए useful हो helpful हो तो मैं चाहता हूँ आप हमारे channel को thumbs up दें, subscribe करें, like करें ताकि हम आपके साथ जुड़े रहें और हमारा channel like-minded people को पहुँँ सके Thank you very much for watching I am going to see you next time